Namaskar dosto, मेरा नाम है ashutosh, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel a2z epathshala में। इस लेक्चर सीरीज़ में आप मेरे साथ में आर ओ ए आर ओ और UPPSC द्वारा आयोजित होने वाली पॉलिटेक्निक लेक्चरर और AE की परीक्षा के लिए hindi के बहुत ही महत्वपूर्ण शब्दों को पढ़ रहे हैं, वो भी क्वेश्चंस में, जो कि आपके UPPSC RO ARO के ही पुराने ईयर के पेपर्स में आए हुए हैं। तो ये सभी क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इससे संबंधित जो भी मैं चारों ऑप्शन में आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो भी आपको साथ में एक्सप्लेन करता जाता हूं। तो पूरा वीडियो देखिएगा, जो आपको ना आए उसे अपने पास नोट कर लीजिएगा, जिसमें आप उसको दोबारा रिवाइज़ कर सकें। ठीक, तो फिर शुरू करते हैं। और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए, कुछ लोगों को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का हमारा क्या है। पहला क्वेश्चन है हमारा, अनुरूप का विलोम क्या होता है। अनुरूप का विलोम चार ऑप्शन दे रखे हैं हमारे पास, विरूप या प्रतिरूप या फिर अपरूप या फिर प्रतिरूप। इन चारों में से हमें बताना है कि क्या होगा इसका ऑप्शन। और इन सभी क्वेश्चन को अपने आप से भी पहले एक बार ट्राई कर लिया करिए, जिसमें आपको समझ में आए कि हाँ मेरा सही हो रहा है कि कितने क्वेश्चन मेरे गलत हो रहे हैं। ठीक, तो फिर इसका हमारा ऑप्शन नंबर बी सही है, प्रतिरूप। ठीक, प्रतिरूप, प्रतिरूप। अब अनुरूप मतलब होता क्या है? अनुरूप मतलब होता है समान, समान या फिर सदृश, सदस्य या योग्य या उपयुक्त जो होता है उसको अनुरूप कहा जाता है। ठीक, अब प्रतिरूप मतलब उसका उल्टा हो जाएगा, जैसे समान है उसकी जगह कृत्रिम, जाली, बनावटी, नकली, ये सब जो है आपके प्रतिरूप का मतलब हो जाएगा। उसके बाद में अपरूप, अपरूप का अर्थ क्या होता है? कुरूप। कुरूप मतलब बदशक्ल या फिर भद्दा रूप जो है उसको कुरूप कहा जाता है। फिर विरूप का अर्थ क्या होता है? विरूप का अर्थ भी आपका कुरूप, भद्दा और शोभाहीन होता है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, तृष्णा का उपयुक्त विपरीतार्थिक शब्द क्या होगा? इसका मतलब विलोम ही बताना है। इसमें भी वितृष्णा या निस्पर्श, वितृप्त या फिर संतुष्टि, इनमें से हमारा ए ऑप्शन सही होगा। तृष्णा का विलोम शब्द वितृष्णा होता है। ठीक, या फिर इसका एक और होता है, उसमें तृष्णा है जैसे उसमें आ लगा देंगे, अतृष्णा भी इसका विलोम होता है। ठीक, चलिए आगे देखेंगे दीर्घायु। दीर्घायु मतलब जानते ही होंगे सब लोग कि ज़्यादा आयु, लंबी आयु के लिए सब लोग कहते हैं दीर्घायु है। फिर इसका विलोम क्या होगा? चिरायु होगा, अल्पायु होगा, नश्वर होगा या क्षणिक होगा। इन चारों में से हमें बताना है कि इसका विलोम क्या होगा। इसमें से हमारा इसका विलोम होगा अल्पायु, बी ऑप्शन सही होगा। दीर्घायु का विलोम अल्पायु होता है। अब दीर्घायु और चिरायु। ये देखिए चिरायु जो है ये दोनों आपके क्या होते हैं, ये दोनों समानार्थी शब्द होते हैं, ठीक। और नस्वर, इसका विलोम क्या होगा? अनस्वर होता है, अनस्वर, आ लगा दिया जाएगा आगे तो इसका विलोम बन जाता है। फिर क्षणिक का शाश्वत होता है, शाश्वत, क्षणिक का शाश्वत होगा। फिर आगे क्या है, गगनचुंबी का सर्वथा शुद्ध विलोम शब्द कौन सा है? भूतल, धराशायी या भूमिसात, तल स्पर्शी। तो गगनचुंबी के मतलब जानते ही हैं, ज़्यादा लंबी इमारतें जो होंगी, ठीक, उनको गगनचुंबी कहेंगे, तो और जो एकदम छोटी सी होंगी उनको तल स्पर्शी कहा जाएगा। फिर अगला है क्वेश्चन हमारा, विलोम की दृष्टि से निम्नलिखित में से सही युग्म बताना है, कौन से गलत है इसमें और कौन से सही है, तो हमें सही वाला बताना है। तांडव और मांडव, अनृत और ऋतु, मुक्त और विमुक्त और विभावना और सद्भावना, इसमें हमारा बी ऑप्शन सही है, अनृत और ऋत, ठीक। अनृत का विलोम जो होता है ऋत होता है, और मुक्त का विलोम जो होता है वो ग्रस्त होता है, ना कि विमुक्त होता है, इसका ग्रस्त होगा, ठीक, रोगों से मुक्त, रोगों से ग्रस्त। फिर आगे देखिए, निम्नलिखित में से विलोम का अशुद्ध युग्म है कौन सा होगा इनमें से? अनंत, असीम या फिर कुशल, अकुशल, अधर्म, धर्म और जड़ चेतन, इन चारों में से हमारा क्या होगा? अशुद्ध युग्म हमारा ए ऑप्शन जो है वो अशुद्ध होगा। अनंत का अंत होता है, जिस अनंत क्या होगा, जिसका अंत नहीं हो तो उसका विलोम क्या होगा? अंत होगा, ठीक। बाकी सब धर्म का धर्म सही होता है, कुशल अकुशल सही है, जड़ का चेतन होता है, ठीक। चलिए आगे देखेंगे, विलोम की दृष्टि से शुद्ध युग्म बताना है, इनमें से कौन सा शुद्ध युग्म है? विराग, चिराग, संयुक्त, वियुक्त और सरस, अरस और अर्वाचीन, समीचीन, इनमें से कौन सा होगा? विराग का विलोम क्या होगा? अनुराग होता है, विराग का अनुराग होगा। शुद्ध बताना है तो इसमें विराग का तो होता है अनुराग, तो मतलब ये गलत हो गया। फिर उसके बाद सरस, सरस का विलोम शब्द होता है क्या? नीरस, जिसमें रस होगा वो सरस और जिसमें नहीं है वो नीरस हो गया। फिर उसके बाद संयुक्त, संयुक्त का विलोम क्या होगा? वियुक्त, ये हमारा सही है, ठीक। और अर्वाचीन का विलोम क्या होगा? प्राचीन, सम, समीचीन नहीं होता, प्राचीन होता है, ठीक। अब जैसे ये सब जो बताते हैं हम आपको, ये आगे पूछे जाने की बहुत संभावना होती है, क्योंकि ये वहाँ के जो एक्सपर्ट बैठे हैं, जो पेपर बना रहे हैं, उनकी समझ में ये क्वेश्चन आपके ये शब्द जो हैं वो आपके बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, इसीलिए वो रखते हैं। तो हो सकता है अगली बार उठा के ये क्वेश्चन में आपको दे दें। प्रतिकूल का विलोम शब्द क्या है? समान, प्रतिदर्श या अनुकूल या अनुसार। प्रतिकूल का होता है अनुकूल, ये तो रटा होता है सबको, ज़्यादातर लोगों को। फिर क्या है अगला है हमारा, निम्नलिखित वाक्य अशुद्ध हैं, इन चारों में से एक वाक्य अशुद्ध है, बताना है कौन सा अशुद्ध वाक्य है। तूफान में सैकड़ों लोग मारे गए, मर गए, ठीक। फिर दूसरा आदमी कौन था, डॉक्टर ने अस्पताल का निरीक्षण किया, सड़क के दोनों ओर आलीशान इमारतें हैं। इन चारों में से हमें बताना है कि कौन सा गलत है। ठीक, तो देखिए इसमें हमारा ए ऑप्शन, ए ऑप्शन एक वाक्य जो है यह अशुद्ध है, बाकी सारे जो हैं वो शुद्ध हैं। ए में क्या है त्रुटि, तूफान। देखिए ये जो तूफान है वर्तनी की त्रुटि, तूफान जो है इस तरह लिखा जाता है, ना कि इस तरह से लिखा जाता है। ये वर्तनी की त्रुटि दे रखी है इसमें, तूफान इस तरह से लिखा जाएगा तो ये सही होगा। ठीक, और तूफान में की जगह होगा तूफान से, तूफान से होता है, तूफान से सैकड़ों लोग मार मर गए, ये चीज़ होगा। ठीक, फिर आगे, आगे और बाकी सारे आपके ये सही हैं। फिर निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य चुनना है। मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान है, मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान स्थित है, मेरे घर के पास एक हलवाइयों की दुकान है, मेरे घर के पास हलवाई की दुकान है। देखिए इसमें से कौन सा विकल्प आपका सही होगा, ये हमें शुद्ध वाक्य बताना है, इसमें से कौन सा शुद्ध वाक्य होगा। ठीक, तो इसमें हमारा डी ऑप्शन जो है वो हमारा सही है, मेरे घर के पास हलवाई की एक दुकान है। ठीक, अब देखिए मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान नहीं होती, ठीक, एक हलवाई की दुकान नहीं होगी। फिर मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान स्थित है, नहीं स्थित, ये एक्स्ट्रा लगा हुआ है इसमें। मेरे घर के पास एक हलवाइयों की दुकान, ये गलती है यहाँ पर। ठीक, तो सही क्या हो गया, मेरे घर के पास हलवाई की दुकान है। फिर आगे है अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य बताना है हमें, कौन सा होगा। श्री कृष्ण के अनेकों नाम हैं, भगवान श्री कृष्ण के अनेकों नाम का उल्लेख मिलता है, श्री कृष्ण को अनेकों नाम से पुकारा जाता है, श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। इनमें से देखिए अनेकों जहाँ लिखा आ गया, अनेक अपने आप से ही पहले ही बहुवचन है, उसमें और अनेकों लगा के और बहुवचन बनाएंगे तो गलत हो जाएगा। तो अनेकों अनेकों जिसमें आ रहा है वो तो सब गलत ही हो गए, और बचा हमारा ये श्री कृष्ण के अनेक नाम है, तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये स्वयं बहुवचन है तो उसका बार बार बहुवचन नहीं बनेगा। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध बताना था इसमें, देखो फूलों पर भौरे भिनभिना रहे हैं, देखो फूलों पर भौरे गुंजार कर रहे हैं, देखो फूलों के ऊपर भौरे गुंजार रहे हैं, गुंजारते हैं, देखो फूलों के ऊपर भौरे भिनभिना रहे हैं। पहली बात ये जान लीजिए, भिनभिनाना किसके लिए होता है, मक्खियाँ भिनभिना रही हैं, मधुमक्खी भिनभिना रही हैं, ये शब्द लिख इस्तेमाल किया जाता है। संज्ञा में मैंने आपको कुछ बताए हैं शब्द जो आप क्या है हमेशा उन्हीं के साथ में इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, तो ये देखिए इसमें भिनभिनाना नहीं होगा यहाँ पर। ठीक, तो फूलों के ऊपर भौरे गुंजार कर रहे हैं, तो इसमें ये आपका बी ऑप्शन सही होगा। देखो फूलों पर भौरे गुंजार कर, कर रहे हैं, तो भौरे जो हैं वो गुंजार करते हैं, ना कि भिन भिनाते हैं। ठीक, तो ये सारे आपके गलत हो जाएंगे, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है, उसकी शंका का निवारण हो गया है, उसकी शंका समाप्त हो गई है, उसकी शंका का समाधान हो गया है, उन्हें अब शंका नहीं रही। इन चारों में से हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है, इसमें से शुद्ध वाक्य बताना है। ठीक, तो इसमें हमारा देखेंगे तो पहला सही है आपका, उसकी शंका का निवारण हो गया और उसकी शंका का समाधान भी हो गया, ये भी आपका सही है आयोग के अनुसार भी। देखिए हमने इसमें पढ़ाया भी था आपको अभी, संज्ञा वाली अगर क्लास आपने की है, जो मॉर्निंग में पाँच नौ बजे होती है, तो उसको अगर आपने किया तो उसमें मैं शंका के बारे में बताया भी था कि शंका के साथ में समाधान होता है और निवारण का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, तो ये आपका ये हो जाएंगे ए और सी इसमें सही होंगे। फिर संयुक्त शुद्ध बनाना है, इसमें संयुक्त वाक्य का उदाहरण है कौन सा इसमें से, मैं परीक्षा देने के लिए इलाहाबाद जा रहा हूँ, मुझे परीक्षा देनी है, अतः दिल्ली जा रहा हूँ, मुझे परीक्षा देनी है और मैं गोरखपुर जा रहा हूँ, मैं वाराणसी जा रहा हूँ क्योंकि मुझे परीक्षा देनी है। इसमें से आपका संयुक्त वाक्य कौन सा होगा जिसमें दो वाक्य जुड़ रहे हैं एक कंजंक्शन से, तो वो हमारा सी है। ठीक, सी ऑप्शन है जिसमें जुड़ रहा है कंजंक्शन से। ठीक, तो वो संयुक्त वाक्य हो गया। फिर निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य अशुद्ध है, कौन सा शुद्ध है इसमें से छांट के हमें बताना है इन चारों में से। काशी सदैव से भारतीय संस्कृति का केंद्र रहा है, गांधी जी का चरखा चलाना स्वदेशी का प्रतीक था, वन जीव के कष्टों का भय भी सीता को राम के अनुगमन से रोक नहीं सका, अपनी कुशल रणनीति से शिवाजी ने विपक्षियों के छक्के छुड़ा दिए। इसमें से हमारा कौन सा गलत है बताना है, तो इसमें हमारा ए ऑप्शन गलत है। जो काशी सदैव से भारतीयों की संस्कृति का केंद्र रहा है, ये आपका गलत है। ठीक, इसमें क्या गलती है आपका, काशी जो है वो आपका क्या होता है, स्त्रीलिंग होता है, इसको भी हम पढ़ा रहे हैं अभी और जिसमें आपको हमने अपवाद में बताया था। तो इस तरह से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। काशी यहाँ पर रही होगा, तो इसका क्या होगा, काशी सदैव से भारतीय संस्कृति का केंद्र रही है। ठीक, ये होगा इसका अपना सही सही शब्द। ठीक, चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला देखते हैं। वे वाक्यों, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य इनमें से बताना है। वे सब प्रकार के दोषों से विहीन है, ठीक, और वे सब दोषों से विहीन है, वे सब प्रकार से दो, दोषों से मुक्त है और वे सभी दोषों से मुक्त है। अभी हमने आपको एक इससे पहले बताया था दोषों से मुक्त और इससे न रोगों से, तो वैसे ही रोग है वैसे ही दोष भी है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक, चलिए अब आगे देखेंगे। आगे हमारे आ गए वर्तनी वाले क्वेश्चन, जिसमें वर्तनी में शुद्ध वर्तनी बतानी होती है। इसमें तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको आने चाहिए, तो बहुत बार गलतियां होती रहती हैं। ठीक, तो इसमें क्या है, अशुद्ध वर्तनी वाला बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा होगा, निसंदेह, निसंकोच, उज्जवल और महत्व। इनमें से हमारा अशुद्ध वर्तनी जो है वो महत्व है ये। ठीक, शुद्ध महत्व कैसे लिखा जाता है, महत्व, ठीक, इस प्रकार से लिखा जाएगा। ये आपका महत्व हो गया। फिर उसके बाद में मतलब यहाँ पर एक ये भी लगेगा, ये होगा महत्व। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला देखेंगे, बाकी सब शुद्ध थे। और इसमें उज्जवल जो है बहुत बार पूछा जाता है, निसंदेह भी पूछा जाता है, निसंकोच भी आपको सही सही लिखना आना चाहिए, ये बार बार पूछे जाते हैं। ठीक, तो इसके जो ऑप्शन होते हैं उनको इसीलिए हम बताते हैं जिसमें आपको अच्छे से आ जाए, वो चीज़ें पूछी जाए अगली बार तो फिर आप गलती उनके लिए ना करें, नहीं बाद में देखेंगे कि अरे यार ये तो हमने पढ़ा था लेकिन हम वहाँ सही नहीं कर पाए। निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है। इसमें दधीची, याज्ञवल्क्य और निवृत्ति और घनिष्ठ, इनमें से कौन सा अशुद्ध वर्तनी वाला है? ठीक, तो इसमें हमारा ए ऑप्शन जो है दधीची, ये आपका गलत है, और घनिष्ठ ये भी गलत है। ठीक, यहाँ पर ठा होना चाहिए था, ये भी आपका गलत है। तो इसमें ए और डी दो गलत हो जाएंगे आपके। ठीक, फिर आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित शब्दों में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? पुष्पांजलि है, निरपराध है, या फिर भास्कर है, या उज्ज्वल है। देखिए उज्ज्वल उज्ज्वल, देखिए ऑप्शन भी वही में से ही आपको अभी तुरंत तुरंत सामने ही दिख जा रहा है। ठीक, उज्ज्वल सही है आपका, फिर उसके बाद भास्कर भी सही है, पुष्पांजलि भी सही है, निरपराध जो है ये आपका गलत है। क्या होगा? निरपराध इस प्रकार से लिखा जाता है। यहाँ पर जो ये आ की मात्रा एक एक्स्ट्रा लगी हुई है वो आपकी गलत है। ठीक, फिर आगे बढ़ते हैं, अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी बतानी है, किसमें है? वाडम्य या फिर उत्कर्ष या फिर वैमनस्य या मिथिलेश कुमारी। ठीक, तो इसमें क्या होगा आपका गलत? इसमें आपका नंबर ऑप्शन नंबर डी गलत जो होगा, ये डी गलत हो जाएगा। इसमें आपका कैसे लिखेंगे? मिथिलेश, मिथिलेश कुमारी, ठीक, इस प्रकार से होगा, मिथिलेश कुमारी। ये हो गया आपका अशुद्ध वर्तनी, बाकी ये सब आपके सही हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से एक अशुद्ध है कौन सा? निम्नलिखित में से एक अशुद्ध कौन सा है? दैहिक, नौकरी या प्रौढ़ या पौरुष। इसमें से तो आपको एकदम अच्छे से ही पता चल रहा होगा नौकरी, क्योंकि आप लोग ढूंढ रहे हैं तो एक और ये लगेगा तब वाली आपको सही सही नौकरी मिलेगी, नहीं तो ये अशुद्ध नौकरी हो जाएगी। आपको hindi इस तरह से पता चलनी चाहिए, ये सही है, प्रौढ़ भी सही है, पौरुष भी सही है। फिर इनमें से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है, चरमोत्कर्ष, वाडम्य। देखिए अब खुद ही देखिए, यहाँ पे ये आया शब्द, फिर यहाँ पर देखिए ये देखिए आया 2017 में ही प्री में, ठीक, 2017 के ही प्री में दोबारा इसको पूछा, दोबारा पूछा गया।
इस तरह से ही देखिए उनके पास दूसरे, हमको तो नहीं उम्मीद लगती है कि इतने साल से अगर पेपर करा रहे हैं तो बहुत चीज़ें आपको जो है रिपीटेड मिलेंगी अगर आप उनको अच्छे से ही क्वेश्चन नहीं, खाली कि ये क्वेश्चन आया इसका आंसर हमने देखा और रट लिया कि हाँ भाई इसका आंसर यही है तो हमने उसको उठा के रट लिया, ये नहीं करना होता है। उसका ऑप्शन भी ज़रूर देखने चाहिए कि हाँ उसमें क्या वो बोल रहा है और क्या उसका आंसर है, और उनके चारों ऑप्शन को भी देखेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। ये देखें, देखिएगा आप आगे। इसमें से बताना क्या है, अशुद्ध वर्तनी वाला सब चरमोत चरमोत्कर्ष, वाडम में या पुनरुत्थान या हिरण्यकश्यप, इनमें से आपका कौन सा अशुद्ध वर्तनी वाला है। ठीक, तो इसमें से हमारे दो हो रहे हैं, कौन कौन से, एक तो पुनरुत्थान, ये जो है ये भी आपका अशुद्ध लिखा हुआ है। ठीक, यहाँ पे ऊ की मात्रा नहीं होगी, पुनरुत्थान ये सही है। ठीक, और हिरण्यकश्यप ये भी आपका गलत लिखा हुआ है, तो इसका क्या होगा सही सही ये भी लिख लीजिए, हिरण्यकश्यप ये आपका सही है और ये बहुत बार पूछा भी जाता है। ठीक, तो इन दोनों को याद रखिएगा इस तरह से, ये सही है, इसका ये सही है। ठीक, फिर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है कौन सा? प्रतिदर्श, दृष्टा या रचयिता या आहार, इनमें से हमें बताना है कौन सा शुद्ध है। तो इसमें से हमारा प्रतिदर्श जो है यह शुद्ध है, बाकी आपके क्या हैं ये सब गलत हैं। अब दृष्टा जो है ये देखिए कैसे लिखेंगे, ये वाला रा लगेगा, ये वाला नहीं लगेगा, री वाला। ठीक, ये ये वाला रा लग के दृष्टा लिख जाएगा। ठीक, फिर उसके बाद आहार को कैसे लिखेंगे, एक और मात्रा लगा देंगे, आहार ये होता है। ठीक, ये हो गया आपका। और रचयिता बचा है, रचयिता पूछा जाता है, ये भी रचयिता इस प्रकार से लिखा जाता है। ये समझ गए होंगे अब आप अच्छे से इन चीज़ों को, ये भी इम्पोर्टेंट है। ठीक, फिर उसके बाद में निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इनमें से बताना है, उपलक्ष्य, कुशासन, प्रशंसा या दीपिका, इनमें से कौन सा शुद्ध है, ये शुद्ध वर्तनी बताना है। तो इसमें सी ऑप्शन सही होगा, प्रशंसा, ये शुद्ध वर्तनी वाला है। अब उपलक्ष्य, उपलक्ष्य कुशासन भी गलत है, दीपिका भी गलत है। उपलक्ष्य कैसे लिखेंगे, ये देखिए यहाँ लिख देते हैं, उपलक्ष्य इस प्रकार से लिखा जाता है, ये सही सही उपलक्ष्य है। फिर कुशासन, ये वाला सान ही लगेगा यहाँ पर, कुशासन हो जाएगा आपका। फिर उसके बाद दीपिका, ये दीपिका लिखा हुआ है, दीपिका है, ये तो सभी लड़कों को पता ही होगा, ठीक, क्योंकि दीपिका पादुकोण का नाम तो देखते ही रहते होंगे। अब नई पिक्चर बना रही है, पहले तो बहुत देखे होंगे। चलिए आगे देखेंगे अगला, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? भस्म, फाल्गुन और भीष्म, मृगम, मृगन्य, ये इनमें से कौन सा शुद्ध है? तो इसमें भीष्म जो है ये हमारा शुद्ध है, बाकी सारे गलत हैं। भस्म भी गलत है, फाल्गुन भी गलत है और मृगन्य भी गलत है। इसमें क्या होगा, भस्म का ये वाला सा लगेगा, भस्म ये लगता है, ठीक, भस्म में। फिर इसका फाल्गुन होता है, फाल्गुन, ये हो गया। मृगम में का मृगण, ये वाला लगेगा, ठीक, आधा णा लगेगा, ये होता है, ये हो गया, ये इसका सही सही हो गया। जो आपको ना आए उनको अपने पास नोट जरूर कर लीजिएगा, जिसमें आप उसको रिवीजन कर सकें आराम से। ठीक, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से गलत है? पांचवा, गांधी, बांस या फिर आँख, इनमें से कौन सा गलत है? ठीक, तो वर्तनी की दृष्टि से इसमें आपका आँख शब्द ये जो लिखा हुआ है यह गलत है। इसका शुद्ध क्या होगा आपका? आँख कैसे लिखा जाता है? आँख इस प्रकार से लिखा जाता है। ठीक, बाकी गांधी सही है, पांचवा भी सही है, बांस भी सही है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला देखेंगे। जिसका उच्चारण ना किया जाए के लिए एक शब्द। अब ये जो है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आ गए हैं। जिसका उच्चारण ना किया गया हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? समुच्चारित, अनुत्तरित या फिर मौन या अनुच्चारित, इनमें से कौन सा होगा? इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर डी सही होगा, अनुच्चरित। ये तो इससे पता ही चल रहा होगा, उच्चारण मतलब उच्चरित और अनुच्चरित, जिसका उच्चारण ना हो उसको अनुच्चरित कहते हैं। फिर आगे जिसका उच्चारण, अरे अच्छा वही आ गया, अपरिणीत। अपरिणीत शब्द निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए एक के लिए प्रयुक्त होता है, बताना है। जिसका परिमाण ना निकलता हो, जिसका विवाह ना हुआ, जिसका विवाह हो चुका हो या जो देखने में प्रतिकर ना हो, उसके लिए अपरिणीत जो होता है जिसका विवाह ना हुआ हो उसे कहा जाता है। ठीक, जिसका विवाह ना हुआ हो। और जिस जिसका विवाह हो जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहेंगे परिणीत। जिसका विवाह हो जाता है उसको परिणीत कहा जाता है। नौकरी पा जाइए फिर विवाह होगा आपका, तब आप परिणीत कहलाए जाएंगे। निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निर्वार प्रयुक्त होता है? ठीक, क्या है? जिसे दूर करना कठिन हो, जिस पर वार करना कठिन हो, जिसे देख पाना कठिन हो, जिसे जीत पाना कठिन हो। इसमें से बताना है कि कौन सा होगा दुर्निर्वार का अर्थ। तो इसमें से जिसे दूर करना कठिन हो उसे दुर्निर्वार कहा जाता है, जिसे जीत पाना कठिन हो उसे दुर्जेय कहा जाता है। ठीक, जिसे जीत पाना कठिन होता है उसको दुर्जेय कहते हैं। ठीक, समझ में आ गया होगा उम्मीद करता हूँ। फिर आगे बढ़ते हैं। युद्ध की इच्छा रखने वाले को क्या कहा जाता है? युद्ध की इच्छा रखने वाले को योद्धा कहेंगे, युद्धरत कहेंगे, युद्धवीर कहेंगे या युद्धोत्सुक कहेंगे। इसमें हमारा होता है डी ऑप्शन, युद्धोत्सुक कहा जाता है जो युद्ध करने की इच्छा रखता है। योद्धा कौन होता है? जो युद्ध करता है। ठीक, जो युद्ध में लिप्त रहता है उसको युद्धरत कहा जाता है। ये हो गए आपके। फिर उसके बाद में अगला, तैरने या पार होने का इच्छुक के लिए एक शब्द क्या है? तैराक, तितित्सु, तारक और तारक, जिसमें से कौन सा होगा? तो इसमें हमारा बी ऑप्शन सही होगा, तैर या पार होने का इच्छुक को कहा जाता है तितित्सु। ठीक, तैर कर पार करने वाले को तैराक कहा जाता है।
और तैर कर पार कराने वाले को तैराक कहा जाता है, तारक कहा जाता है, सॉरी। ठीक, तैर तैर कर पार कराने वाले को जो है तारक कहा जाता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। जिसे अपनी जगह से अलग कर दिया गया हो के लिए एक शब्द क्या होगा? विस्थापित या फिर अवस्थापित, संस्थापित या संस्थाजित। इनमें से क्या होगा? इसमें से ए ऑप्शन हमारा विस्थापित होगा। ए ऑप्शन जिसे अपनी जगह से अलग कर दिया गया हो उसे विस्थापित कहा जाता है। संस्थापित क्या होता है? एक विशेषण होता है। संस्थापित एक विशेषण हो जिसका अर्थ होता है बैठाया हुआ या संचित होता है इसका अर्थ। ठीक, चलिए आगे क्या है? बुरे उद्देश्य से की गई गुप्त मंत्रणा को क्या कहते हैं? दुरतिक्रम, दुरधिगम या दुरभिसंधि या दुरभियोजन। इसमें से हमारा क्या होगा? दुरभिसंधि कहा जाता है। बुरे उद्देश्य से की गई गुप्त मंत्रणा को दुरभिसंधि कहा जाता है। ठीक, अब किसी को संकट में डालने के लिए बनाई जाने वाली योजना को क्या कहते हैं? उसको दुरभियोजन कहा जाता है। ये देखिए, ये अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। ये किस लिए है कि किसी को संकट में डालने के लिए बनाई जाने वाली योजना जो है उसे दुरभियोजन कहा जाएगा। फिर जिसका जि, जिसे पार पाना बहुत कठिन हो उसको क्या कहेंगे? दुरतिक्रम कहा जाएगा, जिसे पार पाना बहुत कठिन हो। और दुरधिगम क्या होता है? जिसके पार पहुंचना कठिन हो, जिसके पार पहुंचना कठिन हो उसको कहते हैं दुरधिगम कहा जाता है। फिर आगे देखेंगे तत्सम तद्भव आ जाता है। अब तद्भव तत्सम हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, अगहन का तत्सम रूप क्या होगा? अग्रहा, अग्रहायण या अगहण या आग्रहण या अग्रसान, इसको क्या कहते हैं? उसको हम बोलेंगे अग्रहायण। अब तत्सम रूप बताया हुआ आपको, जो संस्कृत जैसे शब्द यूज होते हैं उन्हें तत्सम कहते हैं, और जो घूम फिर के बन के नए हमें मिल जाते हैं वो आपके तद्भव होते हैं। तो अगहन क्या होगा हमारा? तद्भव होगा। इसका तत्सम रूप बनाना है तो वो अग्रहायण जो है वो संस्कृत वाला ही हमने इस्तेमाल करना शुरू किया तो अग्रहायण हो जाएगा। अगला निम्नलिखित में से तत्सम शब्द बताना है कौन सा है? उचाह, उजला या उल्लू या ओष्ठ, इनमें से कौन सा होगा? इसमें से डी ऑप्शन जो है तत्सम जो है वो हमारा ओष्ठ है इसमें से, बाकी आपके तद्भव हैं। ठीक, इसमें उछाह जो है आपका, इसका आपका क्या होगा? तत्सम उल्लास, उल्लास होता है उछाह का। ठीक, उजला का उज्ज्वल, उज्ज्वल होता है तत्सम, और उल्लू का उलूक, ये सब आपके संस्कृत वाले शब्द हो गए। ठीक, तो ये हो गए इसके तत्सम। फिर आगे बढ़ेंगे, परिवा का तत्सम रूप क्या होता है? परवा, परेवा, प्रतिपदा या पड़ीवा, इनमें से कौन सा होगा? इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा, प्रतिपदा। परिवा का होता है प्रतिपदा। ठीक, फिर उसके बाद में अगला है, निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव शब्दों का संगत युग्म कौन सा है? खरपट, खोपड़ी, सत्तू या सत्य, पर्यक, पलंग और घोटक घड़ा। इनमें से हमारा संगत युग्म जो है हमारा सी ऑप्शन है सही सही। ठीक, घोटक का क्या होता है? घोड़ा। अगर यहाँ घोड़ा होता तब ये सही होता तद्भव इसका। ठीक, अब इसके आगे बढ़ेंगे। हमारा निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द है, इनमें से कौन सा है? आंसू है, एकत्र है, वानर है या उच्च है? आंसू जो है वह हमारा तद्भव शब्द है। ठीक, इसका तत्सम क्या होता है? इसका होता है अश्रु। अश्रु आपका इसका तत्सम होगा। ठीक, और इसके तद्भव क्या होगा? एकत्र का, एकत्र का तद्भव होगा इकट्ठा, इकट्ठा यहाँ पे ठा होगा। ठीक, फिर उसके बाद में बंदर होगा वानर का, और उच्च का ऊंचा होगा तद्भव। आगे बढ़ते हैं, अगला देखेंगे, कपित्थ का तद्भव शब्द कौन सा है? कप, कपूर, कैथा, केला या खजूर। इनमें से हमारा बी ऑप्शन सही है, कैथा। कपित्थ का तत्सम शब्द जो है कैथा होता है। कपूर, केला और खजूर का तद्भव शब्द कौन से होंगे? कपूर का होता है कर्पूर, और केला का क्या होगा? कदली, और खजूर का खरजूर, खरजूर। ठीक, फिर आगे क्या है? तत्सम तद्भव चबूतरा का तत्सम रूप क्या है? चरवतरा, चबूतरा या चबूतरा या चतवाल। इसमें से हमारा चतवाल जो है डी ऑप्शन सही होगा। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द है कौन सा? पूंजी, नयन, शकून या मूर्ख। इसमें से हमारा पूंजी जो है वह आपका तद्भव शब्द है, बाकी सब आपके तत्सम शब्द हैं। ठीक, अब इसमें आपको इसका बता भी दें चाहे तो आ, क्या है? नयन, नयन, नयन का तद्भव शब्द नयन होगा। ठीक, और मूर्ख का क्या होगा? मूरख होगा। और उसके बाद में सगुन, सगुन का सकून होता है। ये हो गया। ठीक, अब इसके बाद में अब अगले लेक्चर में मिलेंगे हम और क्वेश्चंस के साथ, जिसमें आपको पूरा इस तरह से मैं बताता रहूँगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, कुछ लोगों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देखेंगे कि आपको फ़ायदा इससे मिलेगा ज़रूर। चलिए मिलेंगे अगले लेक्चर में। नमस्कार, धन्यवाद।